दिल्ली के रानी बाग आरे समाज मंदिर में पहुंचे सिक्किम राजजपाल आरे समाज को सिक्किम राजपाल गंगा प्रसाद द्वारा दी गई स्कूल और बिल्डिंग बनाने के लिए जमीन साथ ही सहब बिल्डिंग बनाने में भी सिक्किम सरकार द्वारा किया जाएगा सैयोग 10-2 साल के अंदर सिक्किम के आदिवासी बच्चों के लिए गंग तोक में ही तयार होगा इस्कूल जहां आरे समाज द्वारा आदिवासी शेत्र के बच्चों को दी जाएगे शिक्षा दिक्षा आदिवासी शीत्र से आकर दिल्ली में वेदाचारे और शिक्षा ग्रहन कर रहे छात्रों से सिक्किम के राज़िपाल नहीं की मुलाकाद राजधानी दिल्ली में आरे समाज पिछले करीब 22 सालों से लगतार अलग-अलग जगों पर गुरुकुल चला रहा है जहां पर नौर्ट एस्ट के आदिवासी शीत्र से पीडिद बच्चों को दिल्ली में लाकर उन्हें ना सिर्फ पाठे क्रम की शिक्षा दी जाती है बलकि वेदाचारे भी सिखाय जाता है जिससे बच्चे शिक्षित के साल साल संसकारी बने और भारती संसकार और संसक्रती को भी भली भाती सीख सके नौर्ट एस्ट भारत की बात की जाए तो सिक्किम राज के बच्चे भी आदिवासी शीत्रों से काफी प्रभावित होते हैं और वहाँ शिक्षा का अभाव है ऐसे बच्चों को ही ध्यान में रखते हुए सिक्किम के राजपाल गंगाप्रसाद द्वारा आरे समाज को जमीन का एक हिस्सा दिया गया जिससे सिक्किम के गंग तोक में शिक्षा के अभाव के कारण पड़ाई लिखाई ना कर पा रहे बच्चों को ना सिफ़ शिक्षित किया जाए बलकि उन्हें वैदाचारी की शिक्षा दी जाएगी साथ ही साथ उन बच्चों के रहने के लिए एक भवन निर्माण की गंग तोक में कराय चाएगा आज दिली के रानी बाग आरे समाज गुरुकुल में सिक्किम के राज़पाल गंगा प्रसाद पहुँचे जहां उन्होंने नौर्थ इस्ट के आदिवासी प्रभाविश श स्कूल का निर्माण कारे पूरा हो जाएगा जिसमें सिक्किम सरकार भी उन्हें पूरी साहिता दे रही है ना सिर्फ जमीन बलकी भवन निर्माण कराने में भी सिक्किम सरकार का सयोग रहेगा और उन्हीं के सयोग से आरे समाज मिलकर के बहुत ही जल्द नौर्थ इस्ट क बच्चों के लिए उन्हीं के आसपास सिक्किम के गंगतों में एक स्कूल और भवन का निर्मान करेगा जिससे वहां के बच्चे वहीं रहकर अच्छी शिक्षा और दिश्चा ग्रहन करेगा। संग को वहां पर विद्याले चात्रावास लीक शंस्थान बनाने के लिए उन्होंने वहां पर दिया। उन्हों का एक लख्षज है कि इसक्किम के जो ऐसा वर्ग जो स्वह्म से शिख्षा का खर्चा वहन नहीं कर सकता, वह भी शिख्षा प्राप्त कर सके। हमानने रूप से प्राप्त कर सके और अच्छी शिक्षा को प्राप्त कर सके इसी लक्षे के साथ उन्होंने आरे समाज को उस जगा को वित्रन दिया विक जगा को एलाट किया हमें और उस जगा की रिजिस्ट्री इत्यादी सारी जो है आरे समाज के नाम पर देयानन सेवाश से बारत के विबिन आधिवाज शिक्षेत्रों में आसाम हो नागा लेंड हो अरुनाचल हो मनीपूर हो जारखन बद्रदेश राजस्तान उत्रप्रदेश इत्याजिके सभी जो आधिवाज शिक्षेत्र हैं वहां पर शिक्षा का कारे आज हमारे माँ पर 20 विद्याले और 100 पालवाडियां और हमारे लगबग बारा हमारे छात्रावास ये निरबाद रूप से चल रहे हैं और उसी मैं समझता हूं कि शिक्षा के स्थर को देखते वे आदनी हमारे मुख्यमंत्री जी ने हमारे राज्यपाल जी ने वे एक विश्वास ब्रत किया आरा समाज के प्रती और हमें इस जमेदारी को दिया कि हम वहां के बच्चों को शिक्षित कर सके और वहां के बच्चों को योग इत्यादी सिखा सके वहां के बच्चों को हम रख कर एक अच्छे संसकारित कर सके इस विश्वास के साथ उनने उस जमीन को हमें दिया और मैं समझता हूं कि आप यहां पर रानीबाग आरेक समाज में भी लगवाग विश्ले 22 वर्षों से इस कारे को किया जा रहा है क्योंकि यह मानता हूँ कि भारत का भविष्य है भारत का भविष्य नहीं ऐसा कारी करेंगे जिसमें पुरे संसार में ग्यान का प्रकास होगा इसके लिए लोग कारी करेंगे साती साथ समाज में सुधार करेंगे समाज में फैलेवन विस्वास को दूर करेंगे और इस पर कई कारी करते हुए नौर्थ इस्ट में वहां जाकर के पुन इस नौर्थ इस्ट के अंदर वैदिक भामना का भारतिय संस्कृति का इस प्रकार का उजागर करेंगे यह मैं आसा करता है। और समाच जिस तरीके से जो नौर्थ इस्ट के आदिवासी छेदर के बच्चों को सिख्षित कर रहा है वो कितना सराहनी है और उसमें आपने किस तरीके से सहयोग दिया सराज का उटेश नए यह बहुत ही सराहनी है हमारी सबों के परतिस्व कामना है और जो इस कारी में लग कारी कर रहा हूं और कई जगों पर आरिस समाज के लोग नौर्थ कारी कर रहे हैं और अभी इसमें सिक्कीम के अंदर में जो में सहर है गेंटोंक वहां पर एक बहुत वड़ा भामन का निर्वान होने जा रहा है वहां के दूर दराज गाउं में रहने वाले गरीब किस